सुप्रीम कोर्ट से नीट एग्जाम से संबंधित एक बड़ी खबर आ रही है। पिछले दिनों मद्रास हाईकोर्ट ने नीट एग्जाम में जो ओबीसी कोटा और ईडब्ल्यूएस कोटे से संबंधित केंद्र सरकार के द्वारा जो नोटिफिकेशन जारी किया गया था, उससे संबंधित एक केस की सुनवाई जो है मद्रास हाईकोर्ट में हुई थी। डीएमके के द्वारा ये पिटीशन फाइल की गई थी, कंटेम्प्ट पिटीशन थी। मामला ओबीसी रिजर्वेशन का था, लेकिन मद्रास हाई कोर्ट ने ऐसी टिप्पणी की कि जो ईडब्ल्यूएस कोटा है नीट में, वो केवल तब लागू हो सकता है जब सुप्रीम कोर्ट ऐसे ईडब्ल्यूएस कोटे के लिए सैंक्शन कर दे या अलाउ कर दे, अन्यथा ईडब्ल्यूएस कोटा जो है नीट के एग्जाम में लागू नहीं किया जा सकेगा। अब जब ये फैसला मद्रास हाई कोर्ट के द्वारा दिया गया तो यूनियन ऑफ इंडिया जो है सुप्रीम कोर्ट के पास पहुंची। सुप्रीम कोर्ट में दो जजों की बेंच ने आज इस मामले को सुना और सुनवाई के बाद सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि जो मद्रास हाई कोर्ट के पास जो केस था वो ओबीसी कोटे के इम्प्लीमेंटेशन से संबंधित था और उसमें जो कंटेम्प्ट पिटीशन थी वो ओबीसी कोटे से संबंधित थी, तो ईडब्ल्यूएस कोटे के बारे में टिप्पणी करना अननेसेसरी था। मद्रास हाई कोर्ट को ईडब्ल्यूएस कोटे के बारे में ऐसी टिप्पणी नहीं करनी चाहिए थी, क्योंकि जो ईडब्ल्यूएस कोटा है उस पर एक तरह से रोक लगाने की बात उसमें थी कि जब तक सुप्रीम कोर्ट क्लियर नहीं कर देता है तब तक ईडब्ल्यूएस कोटा लागू नहीं किया जाए। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने आज जो यूनियन ऑफ इंडिया की जो पिटीशन सुप्रीम कोर्ट के पास थी उसमें सुनवाई के बाद ये क्लियर कर दिया है कि मद्रास हाई कोर्ट के द्वारा जो ईडब्ल्यूएस कोटे से संबंधित टिप्पणी की गई थी वो जरूरी नहीं थी और ईडब्ल्यूएस कोटे के बारे में जो नोटिफिकेशन ओबीसी कोटे के साथ केंद्र सरकार के द्वारा इशू किया गया था वो अब उसमें ईडब्ल्यूएस कोटे के थ्रू भी एडमिशन हो सकेंगे। तो ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से संबंधित जो कैंडिडेट्स हैं उसके लिए, उन लोगों के लिए ये एक बड़ी खबर है।